नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आरती और KKR news में आप सभी का स्वागत है। बढ़ते हैं खबरों की ओर। जबलपुर की बेलगांव पुलिस ने अवैध गांजे के साथ एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। इसके साथ ही मौके से दो किलो गांजा बरामद किया है और तस्करी में शामिल कार भी जब्त की गई है। थाना प्रभारी बेलगांव अरविंद चौबे ने बताया है कि क्राइम ब्रांच पुलिस और बेलगांव पुलिस की संयुक्त कार्रवाई की है। तहसील चौक के पास जहां गुलजार नाम का आरोपी गांजे की खेप के साथ उसे बेचने की फिराक में है, वहीं अपनी कार से पहुंचा था। पुलिस ने घेराबंदी करके आरोपी को पकड़ा है और उसके ऊपर एन डी पी एस का मामला दर्ज कर पड़ताल शुरू कर दी है। आरोपी गांजा कहां से लाता था और किसको बेचता था, इसकी भी जांच की जा रही है। जबलपुर से वाजिद खान की रिपोर्ट।
थाना बेलबाग पुलिस और क्राइम ब्रांच के संयुक्त टीम के द्वारा विगत दिवस तहसील चौक के पास से एक आल्टो कार में गुलजार नाम के व्यक्ति को दो किलो गांजे के साथ पकड़ा गया है और आरोपी गुलजार के विरुद्ध विधि अनुसार एन डी पी एस के प्रावधानों के तहत विधिवत कार्रवाई की जाकर गिरफ्तारी की जाकर माननीय न्यायालय पेश किया गया है। इसमें आरोपी गुलजार खान कहाँ से गांजा लाया था, किससे लाया था, इस संबंध में जांच की जा रही है। उसके द्वारा बताया गया है कि ये गांजा उसको आ, अंसार अंसारी के द्वारा दिया गया है। अंसार अंसारी की तलाश की जा रही है।
पुराना कुछ रिकॉर्ड।
आ, ये लड़का बाईस वर्ष का है। इसका पुराना रिकॉर्ड थाना बेलबाग में होना नहीं पाया गया है। संबंधित थाने जहां से उसका निवास स्थान है उस थाने से रिकॉर्ड प्राप्त किया जा रहा है।
सर कहाँ का रहने वाला है ये गुलजार?
ये मासूम का वाड़ा दैयावली के पास का रहने वाला है।
हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।